क्या दो हज़ार रुपए के नोट बंद होने जा रहे हैं? ये सवाल पिछले काफी दिनों से लोगों के जहन में आ रहा है, क्योंकि बाजार में दो हज़ार रुपए के नोट अब काफी कम संख्या में दिखने को मिल रहे हैं। कुछ लोगों की दलील है कि बड़े नोटों का इस्तेमाल लोग काले धन की जमाखोरी के लिए करते हैं, इसलिए बाजार में दो हज़ार रुपए के नोट कम देखने को मिल रहे हैं। अब संसद में भी दो हज़ार के नोटों का मुद्दा उठा है। मुद्दा उठाने वाले बीजेपी सांसद सुशील मोदी हैं। सुशील मोदी का कहना है कि दो हज़ार रुपए के नोट का मतलब ही ब्लैक मनी है। अगर काले धन को रोकना है तो दो हज़ार के नोट को बैन करना होगा। अब सरकार को इसे धीरे धीरे बाजार से वापस लेना होगा। बजट सत्र के दौरान भी दो हज़ार के नोटों का मुद्दा उठा था। उस वक्त भी सवाल किए गए थे कि बाजार से दो हज़ार के नोट क्यों गायब हो रहे हैं। तब वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा था कि दो हज़ार के नोटों के सर्कुलेशन को रोकने का निर्देश नहीं दिया गया है। दो साल पहले पूर्व इकोनॉमिक सेक्रेटरी एस सी गर्ग ने भी दो हज़ार रुपए के नोटों को बंद करने की दलील दी थी। अब सवाल इस बात का है कि क्यों बार बार दो हज़ार रुपए के नोटों को बंद करने की पैरवी की जा रही है। इसके पीछे सबसे बड़ी वजह है दो हज़ार रुपए के नोटों का काले धन की होर्डिंग में इस्तेमाल। दो हज़ार रुपए के नकली नोट बाजार में सर्कुलेट हुए, मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवादी गतिविधियों में इस्तेमाल का डर, बड़े करेंसी नोटों से हवाला कारोबार को हवा मिलती है। इन्हीं सब कारणों की वजह से दो हज़ार रुपए के नोट को बंद करने की मांग लगातार की जा रही है। वैसे साल दो हज़ार उन्नीस के बाद से दो हज़ार रुपए के नए नोटों की छपाई नहीं की गई है। इस बात की जानकारी पिछले साल वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी ने दी थी। rbi ने भी माना था कि बाजार में दो हज़ार रुपए के नोटों का सर्कुलेशन कम हुआ है। rbi के आंकड़ों के मुताबिक कारोबारी साल दो हज़ार बाईस में दो हज़ार रुपए के नोटों की हिस्सेदारी सत्रह दशमलव तीन फीसदी से घटकर तेरह दशमलव आठ फीसदी रह गई है, जबकि कारोबारी साल दो हज़ार बीस में दो हज़ार रुपए की नोटों की हिस्सेदारी बाईस दशमलव तीन फीसदी थी। इन आंकड़ों से साबित होता है महज दो वर्षों के भीतर दो हज़ार रुपए के नोटों के सर्कुलेशन में आठ दशमलव पांच फीसदी की कमी आई है। नवंबर दो हज़ार सोलह में नोटबंदी के बाद दो हज़ार के नोट का आगाज हुआ था। उस वक्त हजार रुपए के नोट को बंद करके दो हज़ार रुपए का नोट जारी किया गया था। तभी से दो हज़ार रुपए के नोट को लेकर सवाल उठ रहे हैं। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी comment करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही जो हमारे न्यू व्यूअर्स हैं वो भी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।